Hello my dear viewers, welcome to my channel Learn and Develop. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ के जो इंग्लिश का जो हमारा सिलेबस है, इंग्लिश कोर का, जो CBSE ने अभी अभी अपलोड किया है, आ, करीब को कुछ दिन पहले ही अपलोड किया था CBSE ने 2023-24 का, वो हम पार्ट बाय पार्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं। क्या होगा क्वेश्चन पैटर्न, क्या हमारा नया सिलेबस, क्या कुछ को, कोई नया चैप्टर ऐड हुआ है क्या, या फिर पुराना जो चैप्टर है वही रह गया है, वो सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मेरे साथ बने रहिए वीडियो के आखिर तक। चलिए हमारा ये वीडियो शुरू करते हैं। So my dear students, you can see here we are discussing today English core of uh, class 12. Code number आप देख सकते हैं 301 2023-24, जो CBSE ने अभी अभी कुछ दिन पहले ही अपलोड किया है उनके वेबसाइट में। तो पहले हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन पैटर्न हमारा कैसा रहेगा, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश का क्वेश्चन पैटर्न कैसा रहेगा। तो सेक्शन ए आपको पता है पहले होता है सेक्शन ए, जिसमें आप, आपको होगा टोटल 22 मार्क्स, ठीक है। इसमें होगा क्या, रीडिंग स्किल पहले आएगा, जिसमें से आ, पहले 12 प्लस 10 इक्वल टू 22 कैसे होता है देखिए, रीडिंग कंप्रीहेंशन कैसे होता है, एक अनसीन पैसेज रहेगा जो पैसेज का पार्ट होता है, ठीक है। दो, एक नहीं टोटल दो पैसेज रहेगा, एक नॉर्मल जो पैसेज होता है वैसे ही पैसेज रहेगा, और दूसरा क्या होगा, केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज होगा, ठीक है। तो देखिए पहला जो पैसेज होगा, one unseen passage to assess comprehension, interpretation, क्या कैसे हो सकता है, comprehension, interpretation, analysis, inference, okay, vocabulary, ये सब कुछ आपको असेसमेंट किया जाएगा, ठीक है। आप, आपको इसके बेस पे आपको क्वेश्चन आंसर करना है, ठीक है। तो इसमें कितना रहेगा और क्या रहेगा इसमें, टोटल पहले आएगा 12 मार्क्स, दैट मीन्स फर्स्ट जो हमारा पैसेज होगा उसमें रहेगा टोटल 12 मार्क्स, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, एक और अनसीन पैसेज रहेगा जो होगा केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज, ठीक है। आपको याद रखना है ये केस बेस्ड होगा, ठीक है। दूसरा जो पैसेज होगा, and it will carry 10 marks, ठीक है, इट विल कैरी 10 मार्क्स। उसके साथ क्या होगा, इसमें वर्बल और विजुअल इनपुट्स रहेगा, ठीक है। एक आ, क्या रहेगा, स्टेटिस्टिकल डेटा रह सकता है या फिर चार्ट्स रह सकता है, ठीक है। ये सब आपको अच्छे से आना चाहिए।
टू एसेस कंप्रीहेंशन, इंटरप्रिटेशन, वही ऐसा ही है, एनालिसिस, इन्फेरेंस और इवेल्युएशन, ठीक है। ये सब के ऊपर बेस करके आपका सेकंड जो पैसेज रहेगा, ठीक है। आपको ये बहुत ज़्यादा तरीके से प्रैक्टिस करना है क्योंकि ये अनसीन रहेगा, specially the second one, okay. पहला जो है वो आपने लगभग पाँच सात साल से आप ये सब पैसेज सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, केस बेस्ड में आपको अच्छे से वो आना चाहिए, वो आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है। तो देखते हैं उसके बाद इसमें क्या होगा, इसमें आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। Objective type question, short answer type question भी पूछा जा सकता है, that means one line answer, ठीक है। To be answered in forty to fifty word maximum, ठीक है, इतना ज्यादा चाहिए होगा नहीं, ठीक है। उसके बाद है सेक्शन बी। सेक्शन बी में आपको कितना है, total 18 marks which is creative writing skill, जो होगा आपका राइटिंग स्किल में, ठीक है। उसमें से आपका क्या क्या रहेगा, देखिए आपको पहले नोटिस रह सकता है जो होगा 50 वर्ड्स का, ठीक है। वन आउट ऑफ टू, दो आपका रहेगा, उसमें से आपको सिर्फ एक आंसर करना है, given question to be answer, जिसमें टोटल होगा फोर मार्क्स, ठीक है। इस नोटिस में आपका होगा फोर मार्क्स। फॉर्मेट कैसा रहेगा देखिए, प्रथम पहले जो है फॉर्मेट में आपको one mark, it will carry one mark. Content जो होगा उसमें होगा total two marks, accuracy and spelling and grammar इसमें रहेगा टोटल वन मार्क्स। सो कितना हुआ टोटल फोर मार्क्स। तो आपको बहुत अच्छे से ये प्रैक्टिस करना है। नोटिस टोटल फिफ्टी वर्ड्स है, ठीक है। उसमें से कंटेंट, स्पेशली कंटेंट में आप ध्यान दीजिए, फॉर्मेट पे भी ध्यान दीजिएगा, और एक्यूरेसी स्पेलिंग वो तो आपको ध्यान देना ही देना है। अगर ये सब कंप्लीट हो गया, you will get four out of four, okay, remember this thing. Then second क्या बोला जाए, फॉर्मल और इनफॉर्मल इनविटेशन, आपका फॉर्मल और इनफॉर्मल इनविटेशन आ सकता है, ठीक है। एंड इसका रिप्लाई भी आपको देना है, ठीक है, इसका रिप्लाई भी देना है up to fifty words. One out of two question, दो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, उसमें से एक आपको आंसर करना है, जिसमें सिर्फ सेम फोर मार्क्स रहेगा लाइक नोटिस, ठीक है। इसमें भी फॉर्मेट में है वन मार्क, कंटेंट में है two, accuracy and spelling and grammar में है वन, ठीक है, टोटल हो गया फोर। उसके साथ क्या रहेगा आपका, लेटर्स, लेटर राइटिंग आपका रहेगा which will be based on verbal and visual input, ठीक है। ये आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, वर्बल और विजुअल इनपुट रहेगा, ठीक है। Letter writing to be answered approximately 120 to 150 words, ठीक है। लेटर आपको 120 से 150 वर्ड्स में कंप्लीट करना है। लेटर टाइप्स इंक्लूड एप्लीकेशंस, कैसा रहेगा, application for job, job application आपका होगा विथ बायोडाटा, ठीक है, विथ बायोडाटा के साथ और रिज्यूम, इसको स्पेशली रिज्यूम ही बोलते हैं, ठीक है।
तो जॉब एप्लीकेशन आपको लिखना है, उसके साथ आपको रिज्यूम भी देना है, ठीक है। Then letter to the editor, editorial letter भी आपको आ सकता है, ठीक है। गिविंग सजेशंस और opinion on issues of public interest, public interest के ऊपर जो भी इश्यूज होता है उन सब के ऊपर ध्यान देके, उन सब के ऊपर बेस करके आपको एडिटोरियल लेटर पूछा जा सकता है, ठीक है। इसमें भी सेम है, दो क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको आंसर करना है ओनली वन, ठीक है। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कीप काम, ठीक है। प्रैक्टिस कीजिए, अपना प्रिपरेशन बढ़िया तरीके से करिए, आपका एग्जाम जरूर बढ़िया होगा, you will get 95 plus, okay, ठीक है। तो इसमें होगा क्या, इसमें, इसमें टोटल होगा 5 मार्क्स, ठीक है। लेटर राइटिंग में आ, आपका हो गया 5 मार्क्स। इसमें क्या होगा, फॉर्मेट सेम है, फॉर्मेट में है 1 ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आइडियाज, उसमें होगा 1, content 1, accuracy and spelling of spelling and grammar, it will have 1 mark, ठीक है। और आपका क्या आ सकता है राइटिंग सेक्शन में, और आ सकता है आर्टिकल राइटिंग और रिपोर्ट राइटिंग, ठीक है। और डिस्क्रिप्टिव और एनालिटिकल इन नेचर, जो होगा डिस्क्रिप्टिव एंड एनालिटिकल, जो आर्टिकल और रिपोर्ट राइटिंग होगा, ठीक है। बेस्ड ऑन वर्बल इनपुट्स, अच्छा इसको आपको क्या लिखना है, 120 टू 150 वर्ड्स में आपको ये कंप्लीट करना है। इसमें भी आपका दो क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको आंसर करना है only one, same thing, so it will carry 5 marks, ठीक है। तो कितना हो गया आपका 5 प्लस 5 फ्लो 4 प्लस 4, टोटल कितना हुआ 18। समझ में आ गया, टोटल 18 का आपको हिसाब पूरा आ गया। नोटिस है, पहले मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ राइटिंग सेक्शन के बारे में। नोटिस जो है उसमें होगा आपका 4 मार्क्स, उसके बाद आपका फॉर्मल और इनफॉर्मल इन्विटेशन और उसके साथ रिप्लाई आ सकता है जो होगा आपका 4 मार्क्स, ठीक है। और उसके बाद आएगा आपका letter writing, job application with resume हो सकता है, और उसके साथ letter to the editor, editorial letter भी हो सकता है जिसमें होगा आपका 5 मार्क्स, एंड एट लास्ट आपका होगा आर्टिकल और रिपोर्ट राइटिंग जिसमें होगा 5 मार्क्स, ठीक है। क्लियर हो गया आपका राइटिंग सेक्शन। चलिए आते हैं अब लिटरेचर सेक्शन में, जो है सेक्शन 3। इसमें होगा आपका total 40 marks. You have to remember this thing, okay. तो फर्स्ट जो है उसमें क्या है, this section will have variety of assessment items including multiple choice question. इसमें आपका क्या होगा, क्या आएगा आपका, पहले आएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये तो एमसीक्यूज आपको बहुत अच्छे से आता ही है, आप अगर चैप्टर अच्छे से पढ़ते हैं तो एमसीक्यूज कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और उसके साथ क्या आएगा, objective type questions, short answer type questions भी आ सकता है, आएगा नहीं आ सक, आ सकता है नहीं, आएगा जरूर। और उसके साथ क्या पूछा जाएगा, long answer type question to assess comprehension, interpretation, analysis, evaluation and extrapolation, ठीक है।
तो ये सब आपको अच्छे से पढ़ लेना है। उसके बाद देखिए जो होगा, जो पहले जो बोला गया था एमसीक्यूज के बारे में, एमसीक्यूज आपका कैसे आएगा देखिए, वन पोइट्री, एक पोइट्री का एक्सट्रैक्ट रहेगा आउट ऑफ टू, टोटल दो रहेगा, उसमें से एक आपको आंसर करना है, जो आएगा आपका flamingo बुक से, मीन जो आपका जो टेक्स्ट बुक है उसमें से पूछा जाएगा। Total six questions will be there, you have to answer total six, so six into one equal to six marks. ठीक है, आपको चैप्टर अच्छे से, मैं फिर से again and again I am telling that you have to read your chapter properly. अगर आप चैप्टर अच्छे से पढ़ते हैं तो ऑब्वियसली आपका एमसीक्यूज कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद देखिए, और वन प्रोज एक्सट्रैक्ट, प्रोज में से भी दो एक्सट्रैक्ट रहे, एक्सट्रैक्ट रहेगा जिसमें से आपको एक आंसर करना है। तो पोइट्री से एक हो गया, प्रोज से एक हो गया। ठीक है, जो आपको होगा विस्टास बुक से। ठीक है, विस्टास बुक से आपका प्रोज का दो क्वेश्चन रहेगा एमसीक्यूज एक्सट्रैक्ट देके, उसमें से आपको एक आंसर करना है। It will have four into one equal to four marks. हो गया टेन खत्म। टोटल हमारा कितना होगा इस सेक्शन में फोर्टी मार्क्स, टेन खत्म। ठीक है, उसके बाद one prose extract out of two from your Flamingo book. Flamingo book से भी आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा जो प्रोज में से होगा। ठीक है, जो टू क्वेश्चंस होगा उसमें से आपको आंसर करना है one. Okay, clear. So here is also six into one equal to six mark. देखिए कितना सारा एक्सट्रैक्ट है आपका, कितना एमसीक्यूज हो चुका है। ठीक है, सो यहाँ पे six plus four plus six total sixteen, ये सिक्सटीन आपको अचीव करना कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद देखिए तो इसमें क्या होगा आपको इस पार्ट में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो होगा आपको प्रोज एंड पोएट्री से flamingo बुक से। ठीक है, flamingo बुक का जो प्रोज एंड पोएट्री है उसमें से आपको क्वेश्चन आंसर पूछा जाएगा। ठीक है, जो आपको आंसर करना है फोर्टी टू फिफ्टी वर्ड्स में। Five questions out of six, total six question रहेगा, वहां पे आपको आंसर करना है फाइव। ठीक है, पांच आपको आंसर करना है, सिक्स क्वेश्चंस रहेगा। That means one question will carry two marks. देख सकते हैं five into two equal to ten marks. Clear this part, clear? Okay, चलते हैं नेक्स्ट अगले पार्ट में। Short answer type questions from prose Vistas. Vistas book के प्रोज से आपको पूछा जाएगा क्वेश्चन आंसर, जो आपको आंसर करना है फोर्टी टू फिफ्टी वर्ड्स में, जो आप जिसमें से आपको टोटल तीन क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, आपको आंसर करना है टू, तीन आपसे पूछा जाएगा, आपको आंसर करना है two. So two into two equal to हो गया फोर मार्क्स। ठीक है, क्लियर। चलिए उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन में आते हैं, देखते हैं वन लॉन्ग क्वेश्चन। एक लॉन्ग क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा प्रोज और पोएट्री flamingo बुक से। ठीक है, जो आपको आंसर करना है hundred twenty to hundred fifty words में, वन लॉन्ग क्वेश्चन। ठीक है, जो आपको आंसर करना है।
वन इंटू फाइव आप देख सकते हैं मार्किंग स्कीम इज हियर. उसके बाद देखिए another long question you have to answer. देखिए one long question from your Vistas book. Vistas book से आपको आंसर करना है एक और लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है। और, अ, ये मैं भूल गया था, इसमें से, अ, जो flamingo बुक से जो सिक्स मार्क का क्वेश्चन आने वाला है वो दो रहेगा। Okay, from this two questions you have to answer one. और विस्टास बुक में क्या होगा, same is here, two questions will be there, you have to answer any one, ठीक है। Same marking scheme, one into five, five marks, ठीक है। हो गया हमारा literature section, five plus five, four plus ten plus six plus four plus six, हो गया टोटल फोर्टी। क्लियर हो गया। ये होगा हमारा क्वेश्चन पैटर्न, ठीक है। जो सैंपल क्वेश्चन पैटर्न दिया गया है CBSE की तरफ से वो ऐसा रहेगा। आपको ये अच्छे से पहले देख लेना चाहिए, वीडियो को अच्छे से देखिए, समझिए, उसके बाद अकॉर्डिंग टू दिस आपका जो स्टडी प्लान है वो बनाइए, ठीक है। और अब देखते हैं क्या क्या चैप्टर्स, क्या is there any changes from previous year, देखते हैं। flamingo बुक जो है, flamingo बुक का जो प्रोज का पार्ट है, देखिए प्रोज में क्या क्या दिया गया है। The last lesson, lost spring, deep water, the rat trap, indigo, poets and pancakes, the interview, going places. These are the prose from your flamingo book. Poetry में से देखिए क्या है, बहुत ही कम है। My mother at sixty six, keeping quiet, a thing of beauty, uh, a roadside stand, Aunt Jennifer's tiger, ठीक है। ये है आपका पोएट्री का सेक्शन। तो flamingo बुक से इतना चैप्टर हो गया, one two three four five six seven eight हो गया प्रोज। पोएट्री हो गया वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, हो गया। तो टोटल हो गया थर्टीन चैप्टर्स flamingo बुक से। और विस्टास बुक से आपका देखिए जो सप्लीमेंट्री है, सप्लीमेंट्री रीडर, ठीक है, उसमें से क्या होगा आपका the third level, the tiger king, journey to the end of the earth, the enemy, on the face of it, memories of childhood, जिसमें आपका दो पार्ट रहेगा, the cutting of my long hair और another one is we too are human beings. तो ये है हमारा चैप्टर, वहां पे हो गया थर्टीन। और विस्टास में से देखिए एक दो तीन चार पाँच छह, टोटल सिक्स चैप्टर्स वी हैव, ठीक है। क्लियर हो गया यहां तक बात। इंटरनल असेसमेंट जो आपका स्कूल में होता है आप देख सकते हैं, असेसमेंट ऑफ लिसनिंग स्किल, ठीक है, अ, जो होता है एएसएल आपका फाइव मार्क्स, स्पीकिंग स्किल फाइव मार्क्स, प्रोजेक्ट वर्क है टेन मार्क्स, ठीक है। ये आपका स्कूल में कंप्लीट हो जाएगा टोटल ट्वेंटी मार्क्स, और एट्टी हमने पहले डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ तक ही है आज का हमारा ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस। तो चलिए आज का वीडियो हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अगर क्लास ट्वेल्थ के आ, किसी भी चैप्टर में आपको कोई कंफ्यूजन है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बोलिएगा, मैं ज़रूर हेल्प करूँगा आपका। उस उस सेक्टर में ज़रूर मैं वीडियो डालने की ज़रूर मैं कोशिश कोशिश करूंगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उनको भी सिलेबस जानना है, उनको भी अपना स्टडी प्लान ज़रूर करना है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शब खैर।